केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए बहुत बड़ी खबर। आपको बता दें, केंद्रीय कर्मचारी और उसके पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ता से संबंधित बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। और अभी हाल फिलहाल में ही जो है सीपीआई आईडब्ल्यू की रिपोर्ट से पता चला है कि अभी जो है चार फीसदी महंगाई भत्ता बढ़ोतरी होना तय हो जाएगा। आपको बता दें कि केंद्र सरकार के कर्मियों और पेंशनरों को उनके महंगाई भत्ते एवं महंगाई राहत में चार फीसदी बढ़ोतरी का तोहफा इस जनवरी टू जुलाई जो सेशन है इसमें आपको मिल सकता है। और ये फाइनल है कि मिलेगा ही, क्योंकि अगले सप्ताह में ही कैबिनेट की बैठक होने वाली है और इस पर कुछ डिसीजन लिया जाएगा। आपको बता दें, भारत सरकार के श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के श्रम ब्यूरो द्वारा 29 फरवरी को जनवरी 2024 के लिए अखिल भारतीय सीपीआईडब्ल्यू की रिपोर्ट जारी की गई है। इसमें औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक 138.9 अंकों के स्तर पर संकलित हुआ है। अखिल भारतीय सीपीआई आईडब्ल्यू में 0.1 अंक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। मौजूदा समय में केंद्रीय कर्मचारी और उसके पेंशन भोगियों को छियालीस फीसदी की दर से महंगाई भत्ता मिल रही है और ये सूचकांक के अनुसार अगर फोर फीसदी महंगाई भत्ते की केंद्र सरकार आगामी केंद्रीय कैबिनेट बैठक में ये निर्धारित करती है तो कुल मिला के फिफ्टी परसेंट यानी कि पचास फीसदी महंगाई भत्ता केंद्रीय और पेंशन भोगी कर्मचारियों को हो जाएगा। पचास फीसदी के पार होते ही सरकार को आठवें वेतन आयोग के गठन पर गंभीरता से विचार करना होगा। स्टाफ साइड के राष्ट्रीय परिषद जेसीएम के सदस्य और अखिल भारतीय रक्षा कर्मचारी महासंघ के महासचिव श्री श्री कुमार बताते हैं, डीए की दर पचास फीसदी होते ही केंद्र सरकार के समक्ष आठवें वेतन आयोग के गठन की मांग रखी जाएगी। इससे पहले आपको बता दें कि आठवें वेतन आयोग पर केंद्र सरकार ने साफ कह दिया है कि अभी आठवें वेतन आयोग को गठन करने का इस हमारा कोई विचार नहीं है, लेकिन पिछले जो सेवंथ पे कमीशन का रिकमेंडेशन है उसके अनुसार पचास फीसदी महंगाई भत्ता होते ही सरकार को इस पर विचार करना ही पड़ेगा। मिलेंगे ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।